Hello everyone, welcome to NEET Talks. आज के इस वीडियो में हम लोग मल्टीपल काम करने वाले हैं। फर्स्टली तो हम लोग neet 2023 का क्वेश्चन पेपर जो है biology के उसके असर्शन रीजन क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। सेकेंडली हम सिर्फ असर्शन रीजन क्वेश्चन को ही डिस्कस क्यों करने वाले हैं, एंड थर्ड इज़ neet 2024 के स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो क्यों कंपलसरी है। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेक श्योर कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिस और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे नेक्स्ट वीडियो जब भी पड़े तो आप तक नोटिफिकेशन जल्द पहुंच जाए। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं असर्शन रीजन क्वेश्चंस के बारे में कि वो इतना कंपलसरी क्यों है। तो सबसे पहले हम लोग क्यों असर्शन रीजन को ही फोकस कर रहे हैं, बाकी क्वेश्चंस को क्यों नहीं। तो मैं आपको बता दूं कि अ, पहले असर्शन रीजन के एक दो क्वेश्चन आते थे जो कि मतलब अगर सॉल्व कर लिए तो अच्छा है, नहीं सॉल्व कर लिए तो कोई बात नहीं, एक आध क्वेश्चन छूट गया। बट अभी के डेट में क्या हो रहा है कि असर्शन रीजन से मल्टीपल क्वेश्चंस आ रहे हैं। इस ईयर 2023 में असर्शन रीजन से 8 क्वेश्चन आए हुए हैं, मीन्स 32 मार्क्स के लिए। अब इसका मतलब ये होता है कि आपको biology को सिर्फ, अ, एनसीईआरटी को सिर्फ थ्योरली पढ़ना ही नहीं है, उसकी डिटेल्ड स्टडी भी करनी है, क्योंकि असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चंस में आपकी डिटेल्ड स्टडी होना कंपलसरी है, वरना फिर क्वेश्चन गलत हो जाएगा। neet 2024 के स्टूडेंट के लिए ये वीडियो कंपलसरी क्यों है, जिससे वो लोग गेस कर सकें कि इस ईयर 8 क्वेश्चंस आए हैं, मे बी नेक्स्ट ईयर 10 क्वेश्चंस आ सकते हैं। ये कंपलसरी नहीं है नेक्स्ट 10 आ जाए, मे बी उससे ज़्यादा आ जाए या फिर कम भी आ जाए, बट हमें अपनी तैयारी को जो है एक्सट्रीम पे रखना है, जिससे कि अगर क्वेश्चंस आ भी जाते हैं तो हम उसे अच्छे से, अ, टैकल कर सकें। तो फिर चलिए हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, देखते हैं neet 2023 में असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चंस क्या आए थे, कैसे आए थे, उनको सॉल्व करते हैं। सॉरी बहुत छोटा-छोटा मैंने लिखा हुआ है, बट प्लीज़ थोड़ा मैनेज करिएगा एंड वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। So question number 1, late wood has favour xylary element with narrow vessels, ये एसर्शन है and reason is cambium is less active in winters. इसके आंसर्स क्या होने वाले हैं? Both are true and R is correct explanation of A, both are true but R is not correct explain, uh, explanation, and A is true but R is false, A is false but R is true. आपने क्या टिक किया होगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बट यहाँ पे आपका late wood has favour xylary elements with narrow vessels ये भी ट्रू है, and cambium is less active in winters ये भी ट्रू है, एंड आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ए का, तो हमारा आंसर जो है वो फर्स्ट हो जाएगा। Okay, and second question is first stage of gametophyte in the life cycle of moss is protonema stage. Protonema develops directly from spores produced in capsule. तो इसमें आपका आंसर क्या होने वाला है, ये भी क-, आपका दोनों ही ट्रू हैं और आर जो है वो करेक्टली एक्सप्लेन्ड है ए के द्वारा, तो हमारा आंसर जो है वो इसका भी फर्स्ट ही होने वाला है।
अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात कर लेते हैं। ATP is used in two steps of glycolysis. Yes, ये ट्रू है। एटीपी का यूज जो है वो ग्लाइकोलिसिस के दो स्टेप में होता है। First step is used in converting glucose into glucose six phosphate and second ATP is used in conversion of fructose one six diphosphate. इसका आंसर बिल्कुल ही क्लियर है। अगर आपने थोड़ा सा भी ध्यान दिया होगा तो आपको पता होगा ये दोनों ही ट्रू हैं और आर जो है वो करेक्टली एक्सप्लेन्ड है ए के द्वारा। देखिए क्या इंसिडेंट है, आपके सारे के आंसर बस एक ही सेम आ रहे हैं, आपके तीन क्वेश्चंस के आंसर सेम आ रहे हैं, दो, दोनों सही हैं और आर जो है वो करेक्टली एक्सप्लेन्ड है ए के। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, In gymnosperm, the pollen grains are released from microsporangium and carried by air currents. Yes, true. आपका असर्शन सही है। Air currents carry the pollen grain to the mouth of archegonium. Pollen tube are not formed. तो आपका रीज़न गलत है क्योंकि पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन होता है। आपकी एनसीईआरटी की ही लाइन्स है। आप लोग अगर जिम्नोस्पर्म को जाके डिटेल में एनसीईआरटी में पढ़ते हैं तो आपको पता चल जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो आपका आंसर होने वाला है A is true but R is false. Question number five है, a flower is defined as modified shoot. Yes, correct. Where in the shoot apical meristem changes to floral meristem, right. In internode of shoot gets condensed to produce different floral appendages laterally at successive node instead of leaves. तो यह इस क्वेश्चन में आपका एसर्शन भी सही है, आपका रीज़न भी सही है एंड रीज़न जो है वो करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है आपके एसर्शन को, आपके एनसीईआरटी की ही लाइन्स हैं, तो आपका आंसर इसमें आपका फर्स्ट होने वाला है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, Amniocentesis for sex determination is one of the strategies of reproductive and child health program. No, ये गलत है। Ban on amniocentesis checks increasing menace of female feticides. Yes, is correct. R जो हमारा सही है बट ए हमारा जो है वो फॉल्स है। तो हमारा क्वेश्चन जो होगा आंसर, सॉरी हमारा होगा, हमारा क्वेश्चन आंसर होगा fourth. Move on to next question. Question number 7. Endometrium is necessary for implantation of blastocyst and reason in, in the absence of fertilization the corpus luteum degenerate that causes disintegration of endometrium. इस केस में आपका एसर्शन भी सही है, आपका रीज़न भी सही है, बट आपका जो रीज़न है वो करेक्टली एक्सप्लेनेशन नहीं है ए का, तो हमारा आंसर जो है वो इस केस में सेकेंड होगा। सो गाइस हमारा नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, nephrons are of two types, cortex and juxtamedullary, based on their relative position in cortex and medulla. Yes, correct. Juxtamedullary nephrons have short loop of Henle, whereas cortical nephrons have longer loop of Henle. तो ये हमारा गलत हो गया। असर्शन आपका सही है, रीज़न गलत है, तो हमारा जो है आंसर इसका होगा, um, A is true but R is false. तो ये हमारे कुछ असर्शन रीजन को टाइप क्वेश्चंस आए थे biology में। I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे एंड, uh, आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, जिससे ज़्यादा लोगों की हेल्प हो सके और पहुंच जाए। तो मेक श्योर चैनल आप सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching, bye.